आज हम चना दाल पुलाव बनाने वाले हैं जो मुहर्रम पर बनते हैं देखिए यहां पर मैंने एक कटोरी चना दाल लिया था इसे कूकर में डाल दिया है और थोड़ा सा पानी देकर इसे हम दो तीन सीटी आने तक पका लेंगे ताकि यह 50% तक गल जाए देखिए यहां पर मैंने कुछ खड़े मसाले लिये गरम मसाले हैं तेज पत्ता चोटी इलाइची डाल चीनी कबाब चीनी लॉंग बड़ी इलाइची और जीरा है पुलाव हम घी में बनाएंगे आप रिफाइंड ओल में भी बना सकते हैं और घी से बनाने से ज्यादा अच तो राही में घी डाल दिया है अब इसमें हम सभी गरम मसाले डाल देंगे जब गरम मसाले थोड़े पक जाएंगे तब इसमें हम प्यास डालेंगे प्यास डालने के बाद हम प्यास को भूलेंगे अब इसमें हम तीन हरी मिर्च डाल देंगे आला चम्मच लहसुन का पेष्ट डालेंगे और इसे भी प्यास के साथ ही भून लेंगे देखिए प्यास जो भून चुगा है इसमें हम आप चैना दाल को डाल देंगे और उसे एक दो मिनट के लिए इस तरह से भून लेंगे चलाते राना ने तो चैना दाल नीचे चिपकने लगेगा एक दो मिनट हो गए इसमें हम पानी डाल देंगे यहां पर मैंने दो कप पानी डाला है जितना आप चाबल ले उससे डबल पानी डाले क्योंकि यहां पर चैना दाल 50% तक पक चुका है इसलिए ज्यादा पानी नहीं खीच जगा इसलिए जितना चाबल ले रहे हैं उसके डबल पानी डाले यह थोड़ा ज्यादा भी डाल सकता है अगर चैना दाल आप नहीं पकाए हैं पहले से दो अब इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार देखें यहां पर मैंने बासमती चावल लिये हैं जिसे मैंने तीन चार घंटे के लिए पहले से भीगो करके रख दिया था अब देखें पानी जो बोल होने लगा है अब इसमें हम चावल डाल देंगे चावल डालने के बाद इसे हम चला करके ढख देंगे और हाई फ्लेम पर इसे बोल होने तक पकाएंगे अब बोल होने लगा है और पानी भी काफे सुख शुका है अब इसे हम लो फ्लेम पर बनाएंगे इसे चला करके ढख दें और लो फ्लेम पर बनाएंगे अब बनाएंगे इसे चला करें इसे लो फ्लेम पर बनाएंगे अब अब बनाएंगे अब घ्रीएंगे अदर बनाएंगे Mac केसर किमाम थोड़े से लूद में भिंगों करके लिए था केसर केसर डालने के भाद चार पास मिनट और भुका लिए और पका लिया है अब इसमें लाश में थोड़ा सा क्दार डाल देंगे अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप नहीं भी डाल सकते हैं तो इस तरह से चना दाल पुलावन कर तयार है आप भी इसे मुहरम पर जरूर बनाए यह बहुत आसानी से बन जाते हैं और खाने में टेस्टी भी होते है